mohabbat zindagi ha। इस नावल को तहरीर किया है Rashida Riffat ने। हल्का फुल्का सा बुखार और मामूली सा फ्लू, ऑफिस से छुट्टी करना बनता तो ना था, लेकिन वो अपने मूड का क्या करता। कभी कभार तो बंदे को अपने दिल की बात मानना ही पड़ती है ना। और आज ऐसा ही दिन था। वो रात की भरपूर नींद के बाद सुबह उठकर एक भरपूर नाश्ता कर चुका था और अब बहुत इत्मीनान से अखबार की वर्क गर्दानी कर रहा था। अम्मा पड़ोस में अपनी किसी जानने वाली की अयादत को गई हुई थीं। उसी वक्त डोर बेल बजी थी। हैरत है, अम्मा इतनी जल्दी आ गईं। हारिस अखबार मेज़ पर रखकर गेट खोलने गया था। आने वाली अम्मा ना थीं। अम्मा की घबराई बौखलाई सी अजीज़ जान भांजी साहिबा गेट खुलने के इंतज़ार में खड़ी हाथ की उंगलियां मरोड़ रही थी। दूसरी जानिब अपनी खाला जान के बजाय उनके सपूत को देखकर मोहतरमा की घबराहट में खातिर ख्वाह इजाफा हुआ था। हारिस ने उसे अंदर आने का रास्ता दिया। वो हारिस को मिनमिनाता सा सलाम करके घर के अंदर दाखिल हुई। अम्मा ज़रा पड़ोस तक गई हैं, तुम बैठो, मैं अम्मा को। हारिस ने हानिया के सलाम का जवाब देकर उसे आगाह करना चाहा था, मगर वो उसकी बात मुकम्मल होने का इंतज़ार किए बगैर बोल पड़ी थी। क्या कहा आपने? खाला जान घर पर नहीं है? खौफजदा सा लहजा और अंदाज ऐसा जैसे कि अभी वापसी के लिए दौड़ लगा देगी। अम्मा अपना सेलफोन साथ ले गई हैं, मैं उन्हें कॉल करके बुला लेता हूँ, करीब ही गई हैं, पाँच मिनट में आ जाएंगी। हारिस ने उसे बेहद रसानियत से जवाब दिया। उसके चेहरे पर छाया तज़बज़ब अभी भी कम ना हुआ था। हारिस ने उसके साथ मज़ीद दिमाग खपाने के बजाय लाउंज में चार्जिंग पर लगा अपना मोबाइल फ़ोन उठाकर अम्मा को फ़ोन कर दिया। मोहतरमा की तसल्ली के लिए स्पीकर भी ऑन कर दिया था।
हानिया आई है। अच्छा अच्छा बिठाओ मेरी बच्ची को, मैं दो मिनट में आई बस। खाला की आवाज़ सुनकर बच्ची खुद ही सोफे पर टिक गई थी। हारिस उसकी मज़ीद तसल्ली के लिए अपने कमरे में चला गया। वो जानता था हानिया उसकी घर में मौजूदगी की तवक्को ना कर रही होगी। हर दस पंद्रह दिन बाद वो अपनी खाला के पास अपने दुखड़े रोने आती थी, लेकिन छुट्टी वाले दिन आने से गुरेज ही करती थी। अम्मा की ज़बानी उसे हानिया की आमद का इल्म होता और ना सिर्फ उस दिन बल्कि उससे अगले दिन भी अम्मा की ज़बान पर अपनी भांजी का ही तज़किरा रहता। बेचारी बच्ची जी का बोझ हल्का करने आ जाती है मेरे पास। आपा और भाई साहब ने कैसा लाडों में पाला था। तीनों भाई भी जान छिड़कते थे। माँ बाप का तो चलो अल्लाह के पास से बुलावा आया, चले गए, लेकिन निगोड़ मारे भाई अपनी आंखें और कान अपनी अपनी बीवियों के पास गिरवी रख दिए। कमबख्त मारियों ने जीना हराम कर रखा है बेचारी हानिया का। अम्मा के पास तो सुनाने को और भी कुछ होता था, लेकिन हारिस को हानिया के निगोड़ मारे भाइयों और कमबख्त मारी भाभियों के तज़किरे से चंदा दिलचस्पी ना थी। फिर भी उसे अम्मा से अक्सर हानिया नामा सुनना पड़ता था। हानिया अम्मा की मरहुमा बहन की इकलौती बेटी थी। खाला खालू अल्लाह को प्यारे हो चुके थे और अब वो अपने भाइयों और भाभियों के साथ रहती थी। उसके हालात इतने भी काबिल रहम नहीं थे। अच्छा पहनती ओढ़ती थी, घर के कामों का भी ख़ास बोझ ना था। छोटी छोटी मामूली बातें जो घरों में हो ही जाती हैं, हानिया को बहुत दिल गिरफ्ता कर देती थी। वो हसास तो हमेशा से थी। माँ बाप के गुज़रने के बाद ज़रूरत से ज़्यादा ज़द रंज हो गई थी। किसी भी छोटी सी बात पर पैरों कुड़ती थी और जब ज़ब्त का पैमाना बिल्कुल लबरेज़ हो जाता तो दिल का गुबार हल्का करने के लिए यहाँ अम्मा के पास आ जाती। रोने धोने का तवील सेशन होता, अम्मा उसे चुप करवाती, ढेरों दिलासे देती, कुछ नसीहतें करती। दूसरे अल्फाज में हानिया अम्मा से कतार सस करवा कर वापस अपने घर की राह लेती। अफशा आपा या ऐनी आपा ससुराल से मैके आई हुई होती तो वो भी अम्मा के साथ मिलकर हानिया को ढेरों ढेर तसल्लियाँ देती। हारिस के अलावा सब घर वालों को हानिया से दिली हमदर्दी थी। खैर, उसके साथ कोई ऐसा ख़ास बैर हारिस को भी ना था, लेकिन जो मसले लेकर मोहतरमा यहाँ आती थीं और घर वालों को भी जिन बातों की वजह से हानिया बेचारी पर तरस आता था, हारिस को उन बातों पर सिवाय हंसी के कुछ ना आता। मसलन हानिया की गहरी सहेली की शादी थी। तौफीक भाई को दो तीन दिन पहले से याद दहानी करवा रही थी कि वो मुकर्ररा वक्त पर गाड़ी समेत घर पर रहें। मुकर्ररा वक्त पर तौफीक भाई घर पर ही थे।
लेकिन शौहर की शक्ल देखकर नाजो भाभी को याद आ गया कि आज तो उन्होंने अपनी बहन की नंद का नौमौलूद बेटा देखने जाना है। बच्चे की पैदाइश को सोलह रोज़ गुजर चुके थे। अगर नाजो भाभी एक दो दिन बाद मुबारकबाद देने चली जाती तो क्या फ़र्क पड़ जाता। उसकी गहरी सहेली की शादी का फंक्शन मिस होते होते रह गया ना। वो तो शम्स भाई को उसकी बेचारी सी शक्ल पर तरस आ गया और वो अपनी फटीचर सी बाइक पर उसे मैरिज हॉल छोड़ आए। वापसी कैसे हुई वो अलग अलमनाक दास्तान थी जो हानिया बीबी ने हिचकियों से रोते हुए सुनाई और अम्मा दुपट्टे से उसकी आंखें पोंछती रहीं। शादी के बाद ये गहरी सहेली हानिया से मिलने घर आई। हफ्ते बाद उसने मियाँ के साथ बैरून मुल्क चले जाना था। नाजो भाभी और शहला भाभी घर पर थीं। दोनों सहेली से मिलने तक न आई। मुलाजमा के हाथ ड्राइंग रूम में दो गिलास कोल्ड ड्रिंक भिजवा दी। गिलासों में इतनी बर्फ़ डाल दी थी कि कोल्ड ड्रिंक बिल्कुल शरबत ही बन गई। ये हानिया की ही इस्तलाह थी। और उसी शाम नाजो भाभी के बहन बहनोई घर आए तो तरह तरह के लवाजमात से पूरी मेज़ सज गई। बल्कि उन्होंने शामी कबाब तलने को हानिया से ही कहा और शामी कबाब तलते हुए घी का ऐसा छींटा कलाई पर पड़ा कि अच्छा खासा आबला बन गया। और जब हानिया मेहमानों से सलाम दुआ करने गई, भाभी की बहन ने उसकी स्टडीज़ के मुतालिक एक दो सवाल पूछे तो नाजो भाभी ने महंगाई का रोना शुरू कर दिया। दर पर्दा वो हानिया को सुनाना चाह रही थी कि उसके तालीमी अखराजात की वजह से घर के ख़र्चों में कैसी तंगी बर्दाश्त करनी पड़ती है। और छोटी भाभी शॉपिंग पर गईं तो रस्मन हानिया से भी पूछ लिया कि उसे कुछ चाहिए तो नहीं। उसका हैंड बैग बहुत पुराना हो चुका था, उसका स्ट्रिप भी बस टूटने ही वाला था, तो उसने भाभी से कहा कोई मुनासिब कीमत वाला हैंड बैग ले आए। और छोटी भाभी जिनकी चॉइस का एक ज़माना गरवीदा था, वो उसके लिए ऐसा बदरंगा और बदवाजे बैग उठा लाईं कि हानिया कभी हैरत से भाभी का मुंह देखती और कभी बैग का। और रात के खाने के बाद छोटी भाभी के कमरे से छोटे भैया के ऊंचा ऊंचा बोलने की आवाज़ें आ रही थीं। वो खासे कंजूस थे और बीवी से इस फजूल खर्ची के बारे में बास पुर्स कर रहे थे तो छोटी भाभी खर्चे की वजाहत देते हुए बार बार हानिया के हैंडबैग का ही जिक्र करती रहीं। हानिया उस वक्त को कोसती रही जब उसने हैंडबैग की फरमाइश की थी। एक दफ़ा जब उसे बुखार हुआ तो वो दो दिन तक भैया के मेडिकल बॉक्स में से बुखार की टैबलेट लेकर खाती रही। भाभियों और भाइयों में से किसी को ख्याल तक ना आया कि उसे डॉक्टर के पास ही ले जाया जाए। वो तो शुक्र है कि दो दिन बाद बुखार खुद ही उतर गया। इसी तरह जब शहला भाभी के सबसे छोटे फितने मतलब बेटे ने उसकी अहम असाइनमेंट फाड़ दी और उसने गुस्से में भतीजे को एक चमाटा रसीद कर दिया। तो बज़ाहिर तो शहला भाभी ने कुछ ना बोली, मगर दो दिन तक उनका मूड ऑफ ही रहा। इसी तरह के दर्जनों किस्से थे जिनको सुनाते हुए हानिया बीबी पर रिक्कत तारी हो जाती और अम्मा लाडली भांजी को सीने से चिमटा कर ढेरों ढेर तसल्लियाँ देती और फिर अगले दो दिन तक हारिस के सामने अम्मा आबदीदा होकर भांजी की बातें दोहराती रहती। दोनों बहनों की शादियों के बाद अम्मा सारा दिन चुप रह रहकर उकता जाती थीं। जब वो ऑफिस से घर वापस आता तो अम्मा उसे खाना बाद में देती, दिन भर की रिपोर्ट पहले देती। उसे अम्मा की तन्हाई का बाखूबी एहसास था। दो साल पहले अब्बा का इंतकाल हो गया था। उसके बाद से अम्मा बहुत तन्हा हो गई थीं। दोनों बहनें अपने घर बार की थीं। पंद्रह बीस दिन बाद मैके का चक्कर लगता। माँ के सामने ससुराल वालों की ढेरों ढेर गीबतें करके वापस अपने घर की राह लेती। लेकिन आजकल बहनों के हाथ एक और मौजू लग गया था। वो जब भी मैके आती, हारिस की शादी का जिक्र छेड़ देती और अपनी उन नंदों, देवरानियों, जेठानियों जिनसे उनकी एक भी, एक दिन भी ना बनी थी, उन्हीं की बेटियों का नाम हारिस के लिए तजवीज़ करती। शुक्र है अम्मा इस मामले में हारिस की हमनवा थीं। सारी ज़िंदगी जिन औरतों की तेज़ तरारियों के किस्से तुम मुझे सुनाती रही हो, अब उनकी बच्चियों को हारिस के लिए मुंतखब कर रही हो। जब माएँ इतनी तेज़ तरार हैं तो बच्चियाँ कौन सी सीधी और मासूम होंगी? ना भाई, मुझे और मेरे बेटे को तो बख्शो तुम। जैसी सीधी और मासूम बहू आप चाह रही हैं, वो आज के दौर में तो मिलने से रही। जिन लड़कियों का हम जिक्र करते हैं, वो हमारे सामने पली बड़ी हैं। उनके मिजाज और आदतों से हम बाखूबी आगाह हैं। थोड़ी बहुत तेज़ तरारी तो किसमें नहीं होती अम्मा? अफशां आपा बहुत रसानियत से माँ को मुखातिब करती। हाँ तो और क्या अम्मा, बाजी बिल्कुल सही कह रही हैं। अलवीना, नौशाबा, लाइबा और ज़रमीना चारों बच्चियां हमारी आंखों के सामने पली बड़ी हैं। फिर हारिस हमारा इकलौता भाई है, हमारा तो मैका ही उसके दम से है। क्या गारंटी है कि गैरों में से कोई लड़की लाएंगे तो वो इस घर में हमारा कभी कभार का आना भी बर्दाश्त कर पाएगी। अपनी देखी वाली लड़की को भाभी बनाएंगे तो हमारा और हमारे बच्चों का वजूद बाखुशी गवारा करेगी। ऐनी आपा ने अपने दिल की बात कह डाली। तो क्या ज़रूरत है तुम्हारी ससुराली बच्चियों में ही किसी को बहू बनाऊं? तुम्हें करबो जवार में कोई और ऐसी लड़की नज़र नहीं आ रही जो देखी भाली भी हो, सीधी और मासूम भी, और तुम्हारे बच्चों से बहुत प्यार भी करती है। अम्मा ज़रा मायने खेज़ अंदाज में मुस्कुराई थीं। ऐनी आपा और अफशां आपा ने चौंक कर अम्मा को देखा। चौंका तो हारिस भी था। अभी तक तो वो माँ बहनों की बहस से लुत्फ़ ले रहा था, लेकिन अम्मा ने इस बार जो फ़िक्रा बोला था उसमें किस हस्ती की तरफ इशारा था, वो चंद लम्हों में ही उस इशारे को पा गया था, लेकिन हो सकता है उसे समझने में कोई गलती हुई हो।
उसने बेयकीनी से माँ को देखा था। हानिया की बात कर रही हैं आप? ऐनी आपा ने हैरत से इस्तफसार किया। हाँ, मैं हानिया की ही बात कर रही हूँ। बोलो, कोई एतराज़ है तो? अम्मा ने मुस्कुराकर बेटियों को देखा। इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है? हैरत है ये बात हमारे जहन में क्यों ना आई। अफशा आपा ने फ़ौरन से बेशतर ताईदी वोट दे डाला। तुम्हारे जहनों पर तुम्हारी ससुराली बच्चियां छाई हुई थीं। बताओ तो सही, उनमें से कोई मेरी हानिया की पासिंग भी है? अम्मा ने तफाखुराना लहजे में इस्तफसार किया। फॉर गॉड सेक अम्मा, आप अपनी रोनी सूरत वाली भांजी को मेरे पल्ले बांधना चाह रही हैं। हारिस को माँ की बात सुनकर गोया करंट लगा था। बस मुझे इसी चीज़ का खदशा था, इसीलिए इतने दिन से ये ख्वाहिश अपने दिल में दबा रखी थी। समझाओ अपने भाई को, हानिया से अच्छी लड़की और कहाँ मिलेगी इसे? अम्मा ने बेटे को नाराज़ी से देखा। हाँ तो और क्या हारिस, बताओ तो सही, क्या कमी है हानिया में? शक्लो सूरत लाखों में एक, पढ़ी लिखी, सीधी सादी, भोली भाली और सबसे बढ़कर हमारी अपनी। आपका इंतखाब सौ फ़ीसद दुरुस्त है अम्मा, बस पहली फुर्सत में तौफीक भाई वगैरह के यहाँ जाकर हानिया का रिश्ता मांग लेते हैं। अफशा आपा तो हथेली पर सरसों जमाने के चक्कर में थीं। कमाल करती हैं आप आप मैं कह रहा हूँ मुझे हानिया पसंद नहीं, उस इमेच्योर लड़की से मुझे हरगिज़ शादी नहीं करनी। कोई ढंग की लड़की ढूंढनी है तो ढूंढें, वरना ये काम मैं खुद कर लूँगा। हारिस को गुस्सा ही आ गया। उसकी ज़िंदगी का सबसे अहम मामला और उसकी राय को कोई अहमियत देने को तैयार ही ना था। अच्छा खफा क्यों होते हो, बताओ तो सही, क्या कमी है हानिया में? तुम्हें वो क्यों अच्छी नहीं लगती? ऐनी आपा ने उसे पुचकार कर पूछा। मैंने जब भी उसे देखा है रोते हुए ही देखा है। मेरे लिए क्या वही रोने धोने वाली लड़की रह गई है? उसने बिगड़ कर पूछा। तुम उसके मौरूज़ी हालात तो देखो, माँ बाप सर पर है नहीं, भाई भाभियाँ अपनी ज़िंदगियों में मगन, घर में कोई ऐसा फ़र्द नहीं जिसके साथ वो अपने दिल की बात शेयर कर सके, कोई छोटा बहन भाई भी नहीं जिससे लड़ झगड़ कर दिल की भड़ास निकाल सके। यहाँ अम्मा के पास आकर वो अपना जी हल्का कर लेती है, वरना ऐसी बात थोड़ी है कि वो हर वक्त रोती धोती रहती है। अफशा आपा ने भी लाडले भाई को बहुत प्यार से समझाया था। कोई और बात करें आपा, जब मैंने कह दिया नहीं तो बस नहीं। उसने उकता कर उनकी बात काटी। रहने दो अफशा, जब इसने ना कर दी है तो वो कभी हाँ में नहीं बदलेगी। अपने लिए अपनी पसंद की लड़की ये खुद तलाश कर लेगा। तुम दोनों अपने घर बार की हो और मैंने भी कितने दिन जी लेना है। जैसे मर्जी लड़की पसंद करे, मुझे कोई एतराज़ नहीं। अम्मा बेटे की हट धर्मी पे आप दीदा हो गई थीं। हारिस जी में कुछ शर्मिंदा हुआ, लेकिन जानता था माँ बहनें उसे कायल करने को और भी बहुत से जज्बाती और नफ्सियाती हरबे इस्तेमाल कर सकती हैं।
मैं दाऊद की तरफ जा रहा हूँ। कल वो बाइक से स्लिप हो गया था, अच्छी खासी चोटें आई हैं, उसका हाल पूछा हूँ। उसने अपने करीबी दोस्त का नाम लिया। माँ बहनें एक दूसरे को देखकर और दिल महसूस कर रह गईं। हारिस लाख फरमाबरदार सही, मगर ये सच था कि कोई भी उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उससे कोई काम ना करवा सकता था। तुम दोनों को कौन सी जल्दी पड़ी थी भाई की शादी की? ना रोज़ रोज़ ऐसे वैसे रिश्ते लेकर आती तो काहे को मैं अभी हानिया का नाम लेती। बड़ा टेढ़ा बेटा है मेरा, बहुत तरीके सलीके से कायल करना था मुझे उसको। मौका महल देखकर बात छेड़ती, तुम दोनों की वजह से सब कुछ चौपट हो गया। अम्मा अब बेटियों पर बिगड़ रही थीं। बेटे पर आया गुस्सा बिला वजह बेटियों पर निकल रहा था और फर्माबरदार बेटियां चुप चुप माँ की डांट सुने गईं। हारिस को खदशा था कि अम्मा दोबारा ये मौजू ज़रूर छेड़ेंगी, लेकिन सच शुक्र उस दिन के बाद अम्मा ने उसके सामने हानिया का नाम नहीं लिया था और अब तो काफ़ी दिनों से मोहतरमा की आमद भी नहीं हुई थी। हैरत अंगेज़ तौर पर उसे कभी कभार हानिया का ख़याल आ जाता। अम्मा और बहनों की बात याद करके छम से मोहतरमा का सरापा जहन के पर्दे पर लहराता, मगर अगले ही पल वो सर झटक कर हानिया के तसव्वुर भी जहन से झटक डालता। और फिर एक दिन हानिया साहिबा घर आ ही गईं। आज भी इत्तेफाक से हारिस के ऑफिस का ऑफ था। वो अपने कमरे में लैपटॉप पर ऑफिस का कोई काम निपटाने में मसरूफ़ था। जब दरवाजे की बैल बजी, अम्मा शायद वॉशरूम में थीं। हारिस गेट खोलने गया तो घबराई भौकलाई सी हानिया दरवाजे पर मौजूद थी। कुछ फासले पर एक रिक्शे वाला रिक्शे से गर्दन बाहर निकाल कर उसी जानिब मुतवज्जो था। हारिस भाई, मैं हैंड बैग में पैसों वाला पर्स डालना भूल गई, प्लीज़ इसे किराया दे दें। बेतहाशा शर्मिंदा होते हुए उसने हारिस को मुखातिब किया। अजीब भुलक्कड़ लड़की है, वो दिल में सिर्फ सोच ही सका। अगले ही पल उसकी बेचारी सी शक्ल देखकर उसे तरस आ गया। तुम चलो अंदर, मैं इसे किराया देता हूँ। हारिस ने उसे नरमी से मुखातिब किया और रिक्शे वाले को किराया देकर जब वो लाउंज में से गुजरा तो सोफे पर बैठी हानिया पर निगाह पड़ी। वो दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसाए सर झुकाकर जाने किस सोच में गुम बैठी थी। उसे हारिस की आमद का एहसास तक ना हुआ था। हारिस अपने कमरे की तरफ जाना चाहता था, मगर कुछ सोचकर वो उसके सामने वाले सोफे पर बैठ गया। इस लड़की को उसकी माँ उसका जीवन साथी बनाना चाहती थी और हारिस के इनकार पर वो ये ख्वाहिश दोबारा ज़बान पर ना लाई थी, मगर उनकी खामोश सी खफगी भी हारिस से बर्दाश्त ना हो रही थी। क्या अम्मा की ख्वाहिश पूरी करने को वो हानिया से शादी पर राज़ी हो सकता है? उसने हानिया पर एक निगाह डालते हुए ख़ुद से पूछा था। वो खूबसूरती के मरूजा पैमाने पर पूरी उतरती थी।
दूध मलाई सी रंगत, सतवां नाक, कुदरती गुलाबी होंठ, मुतनासिब सरापा, वो वाकई बहुत खूबसूरत थी। हारिस ने फराख दिली से तस्लीम किया, लेकिन उसकी गैर मुतवाज़न शख्सियत बला की ज़दो रंज भुलक्कड़ इतनी के बिना पैसों के घर से निकल पड़ी। गैर हाजिर दिमागी का ये आलम के हारिस उसके सामने वाले सोफे पर बैठा उसका चेहरा तक रहा था और हानिया को उसकी मौजूदगी का एहसास तक न था। जाने किन सोचों में खोई हुई थी वो। तुम्हारी स्टडीज़ कैसी जा रही हैं हानिया? हारिस ने उसे मुखातिब किया। वो जैसे एकदम चौंकी थी। जी हारिस भाई, आपने मुझसे कुछ कहा? तुम्हारी पढ़ाई के मुतालिक पूछ रहा हूँ, कैसी जा रही हैं तुम्हारी स्टडीज़? उसने दोबारा अपना सवाल दोहराया था। पढ़ाई ठीक जा रही हैं हारिस भाई, खाला को बुला दें, घर पर ही है ना? उजलत में उसके सवाल का जवाब देकर अम्मा के बारे में पूछा। हारिस सख्त बदमज़ा हुआ। माना ये लड़की इस घर में सिर्फ अपनी खाला से मिलने आई थी, लेकिन खाला के बेटे ने उसे मुखातिब करने की गलती कर ही ली थी, तो एक दो बातें करने में कोई मजायका भी ना था। तुम बैठो, मैं अम्मा को भेजता हूँ, संजीदगी से कहकर वो उठ गया था। सामने से ही अम्मा भी आ रही थीं। वो उन्हें हानिया की आमद का बताकर अपने कमरे में चला गया। थोड़ी देर में अम्मा उसके कमरे में आई थीं। बिना कुछ कहे उन्होंने ड्रेसिंग टेबल पर धरा टिशू का डब्बा उठाया था। अगले महीने के सामान में चार डब्बे फालतू मंगवा लीजिएगा, आपकी भांजी घर के सारे टिशू इस्तेमाल कर लेती है। उसने अम्मा को मुखातिब किया। वो कुछ ना बोली, बस बेटे पर तीखी निगाह डालकर टिशू का डब्बा लिए वापस पलट गई थीं। जाने आज क्या सितम टूटा है मोहतरमा की ज़ात पर, उसने इस्तज़ाइया अंदाज में सोचा था। फिर सर झटक कर दोबारा अपने लैपटॉप की तरफ मुतवज्जह हो गया। लेकिन आज जाने क्यों काम करने पर तवज्जो मरकूज़ ना हो रही थी। तबीयत पर भी अजीब कसलमंदी से तारी थी। अम्मा तो अपनी भांजी के पास से घंटा भर से पहले क्या ही उठती। उसने खुद अपने लिए चाय बनाने की सोची। लाउंज में अब अम्मा और हानिया ना थीं। अम्मा शायद उसे अपने कमरे में ले गई थीं। हारिस ने अपने लिए केतली में चाय चढ़ाई तो जाने कैसे अखलाकियात और मेहमानदारी का तकाजा याद आ गया। अम्मा और उनकी भांजी के लिए भी चाय बनाई। खुद ट्रे में कप सजाकर ले जाना तो उसे अच्छा ना लगा। अपने मग में चाय डालकर वो अम्मा के कमरे की तरफ गया। सोचा था उन्हें कह दे कि चाय बनी हुई है, किचन में से जाकर ले लें, मगर अम्मा को बा आवाज़े बुलंद पुकारने से पहले ही वो ठिठक कर रुका था। कमरे में से मौसूफ़ा के ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ आ रही थी और अम्मा उसे चुप करवाने की कोशिश में नाकाम हुए जा रही थीं। हद होती है, ये लड़की भी बिला वजह अम्मा को परेशान करती है। कोई मामूली सी बात होगी और यूं रोना धोना डाल रखा है। हारिस को अजहद कोफ्त हुई। हानिया मेरी बच्ची, बता तो सही हुआ क्या है, कब से रोए जा रही है? पहले तो कभी इतना नहीं रोई, हलकान कर लिया है खुद को, मुझे बता तो सही हुआ क्या है। अम्मा की आवाज़ ने हारिस को वहीं खड़े रहने पर मजबूर कर दिया।
फितरी तजस्सुस आड़े आया कि मोहतरमा क्या जवाब देती हैं। नाजो भाभी ने मेरे लिए अपने भाई का रिश्ता दिया है खाला। बेतहाशा रोते हुए उसने आखिर बता ही डाला। तो मेरी चंदा इसमें यूँ रोने की क्या बात है? इस उम्र में बच्चियों के रिश्ते आते ही हैं। अम्मा ने उसे पुचकारा था। हारिस के होठों पर इस्तिज़ाइया मुस्कुराहट बिखर गई। जो लड़की रिश्ता आने पर ऐसा वावेला मचा रही थी, उसकी जहनी हालत के क्या ही कहने, और अम्मा इन मोहतरमा को उसके पल्ले बांधना चाह रही थीं। आपको नहीं पता खाला, नाजो भाभी का भाई एक नंबर का लोफर और आवारा है। वैसे तो उसने एमबीए किया हुआ है, जॉब भी अच्छी है, लेकिन वो बहुत ही लूज़ कैरेक्टर बंदा है और नाजो भाभी को अपने लफंगे भाई के लिए मैं नज़र आ गई। उनके ख़ानदान में कोई उस शख्स को लड़की देने को तैयार नहीं और मेरे भाई आंखों देखी मक्खी निगलने को तैयार हैं। वो हिचकियों से रो रही थी। तुझे किसने बताया कि वो ऐसा लड़का है? अम्मा ने तहम्मुल और रसानियत से दरियाफ्त किया। शहला भाभी और छोटी भाभी की बातें सुनी थीं। उन्हें सब पता है शहजाद के मुतालिक। पता तो तौफीक भाई को भी है। ज़ाहिर है वो उनका सगा साला है, लेकिन उनके मुंह में तो नाजो भाभी की ज़बान है। अफसोस मुझे शम्स भैया और छोटे भैया पर है। जब मैंने उन्हें बताया कि शहजाद किस टाइप का लड़का है और उसकी बातें मैंने उनकी बीवियों की ज़बानी ही सुनी है, तो पहले तो दोनों भाभियाँ मुकर गईं। फिर छोटे भैया बोले कि शादी से पहले लड़कों में थोड़ी बहुत ऐसी वैसी आदतें होती ही हैं, शादी के बाद सब सुधर जाते हैं। लड़का पढ़ा लिखा है और बरसरे रोज़गार भी, और क्या गारंटी है कि किसी और जगह से रिश्ता आएगा तो लड़का बहुत शरीफ और सुलझा होगा। ये तो नाजो भाभी का भाई है, इसलिए अच्छी बुरी आदतें सामने आ गईं। और शम्स भैया बोले कि क्योंकि नाजो भाभी हमारे घर की बहू हैं तो शहजाद के घर में मेरी पोजीशन मुस्तहकम होगी, वो लोग हमारे दबाव में रहेंगे। आप ख़ुद बताएं खाला कि ये माकूल वजह है मेरा वहाँ पर रिश्ता करने की? और नाजो भाभी जैसी खातून कभी किसी के दबाव में आ सकती हैं? जैसी वो हैं वैसा ही उनका ख़ानदान है। मैं तो उनके घर में जाकर जीते जी मर जाऊंगी। और फिर वो लफंगा शहजाद, उफ मैं मर जाऊंगी खाला, मगर उससे शादी नहीं करूंगी। रो रो कर हानिया का गला बैठ गया था और कमरे से बाहर खड़े हारिस को अब उसकी बातें और रोना बचकाना ना लग रहा था। जब किसी की ज़िंदगी दाव पर लगी हो तो वावेला मचाना हक है। इस बात पर इस वक्त अपनी कज़न पर उसे तर्स भी आ रहा था और दिली हमदर्दी भी महसूस हो रही थी।